हेलो फ्रेंड्स, तो आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग वीडियो, आप सभी लोगों के काफ़ी टाइम से कमेंट आ रहे थे कि सर आप Fungal Infection पे वीडियो बनाइए। तो आज की वीडियो हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं Fungal Infection के बारे में, इसके क्या क्या Causes होते हैं, इसके Symptoms के बारे में, और इसमें स्पेशली होता है कि हम क्या Treatment दें जिससे कि पेशेंट वो जल्दी से रिकवर हो सके। तो चलिए फिर आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं समझना हूँ कि एक्चुअल में Fungal Infection होता क्या है। तो जो Fungal Infection वो एक फंगस के द्वारा होने वाला इन्फेक्शन होता है, जो कि एक प्रकार का Skin infection होता है। तो जो फंगस है वैसे तो एनवायरनमेंट में सब जगह अवेलेबल होता है, ये पानी में भी होता है, ये एयर में भी होता है और इवन हमारी बॉडी पे भी होता है। लेकिन उनमें से कुछ ऐसे फंगाई होते हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल होते हैं। तो जब वही हार्मफुल वाले फंगस हमारी बॉडी पर ग्रोथ कर जाते हैं तो उस कंडीशन में Fungal Infection होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो तभी किसी भी व्यक्ति को अगर Fungal Infection हो जाता है उसको नॉर्मली जो Symptom देखने को मिलते हैं, कभी कभी इचिंग होना, कभी कभी वहाँ पे स्वेलिंग भी थोड़ी बहुत आ जाती है। तो ये कुछ प्रकार के Symptoms हैं जो कि हमारी आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले डिटेल में। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ Causes के बारे में, आखिरकार क्या क्या कारण होते हैं Fungal Infection होने के। तो जो हमारा सबसे पहला जो मेन रीज़न है वो हमारा कॉन्टामिनेशन। अगर कोई भी व्यक्ति गंदा खाना खाता है या गंदा पानी पीता है तो उस कंडीशन में Fungal Infection होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा वीक इम्यूनिटी, जो कि काफ़ी बड़ा मेन रीज़न है। अगर कोई भी व्यक्ति उसकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है कि वो भी किसी भी डिजीज़ के अगेंस्ट लड़ सके, तो उस कंडीशन में भी जो फंगस इन्फेक्शन होता है वो भी इसकी ग्रोथ होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा पर्सन टू पर्सन। तो मैं आपको यहाँ पे एक एग्जांपल के तौर पर बताना चाहूँगा कि अगर कोई भी व्यक्ति उसको पहले से Fungal Infection हो रखा है और कोई भी नॉर्मल व्यक्ति उसके कांटेक्ट में आ जाता है तो उस कंडीशन में उस व्यक्ति को भी Fungal Infection होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा टाइट क्लॉथ, जो कि काफ़ी बड़ा मेन रीजन है। और कोई भी व्यक्ति है टाइट कपड़े पहनता है तो उस कंडीशन में क्या होता है, वहाँ पर जो जो पसीना है वो वहाँ पर इकट्ठा हो जाता है, तो वहाँ पर भी फंगस की ग्रोथ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, तब भी Fungal Infection हो जाता है। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा कम्युनिकेबल, जैसा कि मैंने आपको एग्जांपल दिया था पर्सन टू पर्सन का, तो वह भी एक तरह का एग्जांपल है। तो यहाँ पे देखिए जो Fungal Infection वो एक तरह का कम्युनिकेबल डिजीज है, तो उसकी वजह से भी यहाँ पे Fungal Infection होने के चांसेस है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ Symptoms के बारे में, आखिर क्या क्या लक्षण है वो आपको देखने को मिल सकते हैं। तो जो हमारा पहला Symptoms है वो हमारा इरिटेशन, आपकी बॉडी में थोड़ी बहुत इरिटेशन सी हो सकती है। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा Skin infection, जो कि आपका बहुत बड़ा रीज़न है कि जहाँ पे भी आपका Fungal Infection होना था वहाँ पे आपकी जो स्किन है वहाँ पे थोड़ा सा, जैसा कि आपने विंटर में देखो आपकी स्किन रुकी रुकी हो जाती है, वैसे ही वहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा रेडनेस, आपके वहाँ पे पर्टिकुलर एरिया पे या आपकी बॉडी में रेडनेस से आपको दाने से देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट है वो हमारा इचिंग, आपकी वहाँ पे जो इचिंग होगी आपको खुजली सी फील होगी, जो कि सबसे बड़ा मेन रीजन होता है। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा स्वेलिंग, आपके वहाँ पे पर्टिकुलर एरिया पे स्वेलिंग आ जाएगी, तो वो भी एक तरह का सिम्टम्स होता है आपके Fungal Infection के होने का। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा ब्लिस्टर, जो कि काफ़ी बड़ा बहुत ही रेयर केस में ऐसा देखा गया है कि जहाँ पे Fungal Infection होता है वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे छाले से पड़ जाते हैं, तो वो भी एक सिम्टम्स होता है आपके Fungal Infection के होने का। लेकिन इनमें से जो सबसे बड़ा मेन रीज़न है वो है आपके इचिंग होना, रेडनेस, स्केलिंग और स्वेलिंग। जो तीन चार तरह के जो सिम्टम्स वो आपको नॉर्मली देखे जा सकते हैं किसी भी Fungal Infection वाले पेशेंट में। तो Treatment की बात करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि मैं आपको जो भी मेडिकेशन बताऊँगा वो आपको हमेशा डॉक्टर की एडवाइस पे ही यूज़ करनी है। तो जो सबसे पहले टैबलेट आती है वो हमारी Terbinafine टैबलेट, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर टैबलेट है। तो ये जो टैबलेट है जो कि आपको मार्केट में आप टर्बिना फोर्स के नाम से आपको इजीली मिल जाती है, जो कि लाइफ स्टार कंपनी इसको मैन्युफैक्चर कर दी है। तो ये जो टैबलेट अगर आपको इस कंपनी की ना मिले तो आप कोई अदर अच्छे ब्रांड का खरीद सकते हैं, लेकिन आपको कभी भी जेनरिक आइटम नहीं खरीदना है। तो यहाँ पर ये जो टैबलेट जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल टैबलेट जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती है, जो कि सेवन टैबलेट की एक स्टेप आती है जो कि आपको यूज़ में लाई जाती है। और अगर हम बात करें इस टैबलेट की आपको लेना कैसे, तो अगर हम बात करें इसके डोज की, तो आपको ये टैबलेट दिन में एक बार लेनी होती है और आपको ये टैबलेट हमेशा खाना खाने के बाद ही लेनी होती है। और अगर आप चाहें तो इसको शाम को सोने से पहले आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो अब जो नेक्स्ट है वो होता है हमारा Itraconazole, जो कि एक तरह का कैप्सूल आता है। तो ये जो कैप्सूल है जो भी आपकी Fungal Infection को ट्रीट करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो ये जो कैप्सूल है जो कि आपको मार्केट में कैंडी फोर्स हंड्रेड या कैंडी फोर्स टू हंड्रेड की डोज में भी मिल जाता है, लेकिन आपको जब स्टार्टिंग स्टेज होती है तो उस कंडीशन में आप हंड्रेड एम जी का यूज़ कर सकते हैं, जो कि आपको मार्केट में कैंडी फोर्स के नाम से ईजिली मिल जाता है। अगर आपको इस ब्रांड का नाम ले तो आप कोई और अच्छे ब्रांड का परचेस कर सकते हैं। और अगर हम बात करें इसकी डोज की, आपको इसको यूज़ कैसे करना है, तो आपको ये जो कैप्सूल है आपको सुबह शाम खाना खाने के बाद लेना होता है और आपको ये कैप्सूल हमेशा डॉक्टर की एडवाइस पर ही यूज़ करना है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि Fungal Infection वाली कंडीशन में पेशेंट को इचिंग भी काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर इचिंग हो रही है तो उस कंडीशन में Levocetrizine जो टैबलेट आती है तो वो भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होती है, जो कि एक प्रकार की एंटी हिस्टामिन ड्रग है, आपकी एलर्जी को ट्रीट करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है। तो ये जो टैबलेट है जो कि सिट्राजिन की एडवांस फॉर्म होती है, तो ये टैबलेट भी काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती है। और अगर हम बात करें कि ये किस किस नाम से आती है, तो ये आपको मार्केट में लिवोरिड, एलिड और भी कंपनी आती है जो इसको मैन्युफैक्चर करती है, जो कि आप ईजिली परचेज कर सकते हैं। तो ये जो टैबलेट है जो कि आपको सुबह शाम खाना खाने के बाद लेनी होती है। तो अब जो नेक्स्ट है वो होता है हमारा डोमपेरिडोन पेंटोप्राजोल का कॉम्बिनेशन। लेकिन अब आप लोग कहेंगे कि इसकी जो Fungal Infection वाली कंडीशन इसकी क्या ज़रूरत पड़ गई, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप जो भी टैबलेट या यहाँ पे कैप्सूल्स यूज़ करेंगे तो उस कंडीशन में हो सकता है पेशेंट को जो स्टमक में किसी प्रकार की इरिटेशन हो तो ये उसको भी साथ में जो आपका स्टमक अपसेट होगा उसको भी ट्रीट करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा।
और ये जो कैप्सूल है जो कभी-कभी होता है Fungal Infection आपके पेट में किसी प्रकार की जो इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको भी ये काफ़ी हद तक ट्रीट कर देता है। इस वजह से Fungal Infection जो ट्रीट करने में ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो ये जो कैप्सूल जो कि आपको सुबह खाली पेट खाना खाने से पहले लेना होता है, तो ये कैप्सूल आपको दिन में एक बार लेना होता है खाना खाने से पहले। तो अब जो नेक्स्ट वो आती है हमारी कुछ क्रीम जो कि आपकी Fungal Infection वाली जगह पे अप्लाई की जाती हैं। तो वैसे तो काफ़ी सारी क्रीम्स आती है, लेकिन जो आपके लिए सिलेक्टेड क्रीम है वो मैंने आपके लिए सेलेक्ट कर रखी हुई है। तो वो हमारे कीटोकोनाजोल क्रीम और लुलिकोनाजोल, ये दोनों तरह की जो क्रीम है जो कि काफ़ी ज़्यादा सक्सेस क्रीम है आपकी Fungal Infection वाली कंडीशन में। तो ये जो क्रीम है जो कि आपको हल्के हाथ से लगानी होती है उस जो फंगस वाले एरिया पे, तो ये जो क्रीम है, लेकिन इसमें जो सबसे ज़्यादा बेस्ट मानेंगे वो होती है हमारी कीटाकोनाजोल, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्रीम है, जो कि काफ़ी सारे डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब भी करते हैं। तो ये जो क्रीम है तो आप इनका भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको इन दोनों में से एक ही क्रीम का यूज़ करना है। तो अब जो नेक्स्ट वो होता है हमारा सोप, जो कि इसके अंदर आपको मोनोसल्फरम जैसा कॉम्बिनेशन मिल जाता है, जो कि आपकी Fungal Infection वाली कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो ये जो सोप है जो कि टेटमोसोल के नाम से आपको मार्केट में इजीली मिल जाता है। तो जिस भी व्यक्ति को Fungal Infection हो रखा है सिर्फ उसी व्यक्ति को ये जो सोप है लगाना है, आपको इसी से ही नहाना है। तो ये सोप है जो कि आपको मार्केट में अस्सी रुपये के आसपास ईजिली मिल जाता है। तो ये सोप है आप ईजिली पेशेंट को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं और इससे पेशेंट को बहुत जल्दी रिलीफ भी मिलता है। और आपको इन मेडिकेशन के साथ में कुछ आपको सावधानी भी बरतनी होती है, जैसे कि आपका टॉवल है कोई यूज़ ना करे, आपका साबुन है वो कोई और व्यक्ति यूज़ ना करे, आपको कभी टाइट कपड़े नहीं पहनने। तो ये कुछ आपको जो सावधानी है वो आपको Fungal Infection वाली कंडीशन में बरतनी होती हैं। तो ये था कुछ ट्रीटमेंट जो कि आपकी Fungal Infection को काफ़ी हद तक कवर अप कर लेता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा पसंद आए हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे न्यू अपडेट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।